वास्तु देवता को प्रसन्न करने के बारह तरीके, पाएं सुख समृद्धि। वास्तुशास्त्र ऐसी विद्या है जिसमें वास्तु दोष को दूर करने के लिए कई तरह के उपाय बताए गए हैं। इन उपायों को करने से वास्तु देवता तो प्रसन्न होते ही हैं, साथ ही उनकी कृपा बनी रहती है और घर में सकारात्मकता भी आती है। सकारात्मक ऊर्जा होने से घर में सुख समृद्धि और शांति में बढ़ोतरी होती है। नंबर एक, भोजन बनाने वाली महिला घर में बनने वाले भोजन में से प्रत्येक प्रकार का थोड़ा थोड़ा पदार्थ एक अलग प्लेट में पहले निकालकर हाथ जोड़कर वास्तुदेव को समर्पित करें। नंबर दो, घर की दीवारों पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाने से घर में देवताओं का वास होता है। हल्दी और चंदन से स्वास्तिक चिन्ह बनाने से घर की नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होती है, साथ ही घर की सुंदरता बढ़ती है। नंबर तीन, घर में या घर की दीवारों पर किसी भी हिंसक पशुओं का चित्र नहीं बनाना चाहिए। इससे घर में पारिवारिक सदस्यों के बीच मनमुटाव की स्थिति उत्पन्न होती है। नंबर चार, घर के बच्चों में ऊर्जा, उत्साह और उमंग बनाए रखने के लिए घर की पूर्व दिशा में सूर्य देवता का चित्र लगाना चाहिए। नंबर पाँच, घर में झाड़ू खड़ा नहीं रखना चाहिए, उसे लिटाकर और छुपाकर रखें। झाड़ू को कभी पैर भी न लगाएं। कहते हैं झाड़ू में लक्ष्मी माता का निवास होता है और अमावस्या के दिन घर की सफाई जरूर करनी चाहिए। नंबर छः, घर के मुख्य द्वार पर गाय और बछड़े को रोटी और गुड़ खिलाएं। बुधवार को हरा चारा खिलाएं। रोजाना पक्षियों को दाना डालें। नंबर सात, घर में रोजाना कपूर जलाना शुभ माना गया है। मान्यता है कि ऐसा करने से धन की वृद्धि होती है और तिजोरी कभी खाली नहीं होती। नंबर आठ, रसोई घर में रात के जूठे बर्तन रखने से व्यापार में हानि हो सकती है। रात में ही रसोई घर को साफ करें। नंबर नौ, घर के अंदर साल में दो बार हवन जरूर करवाएं। इससे वास्तु देवता अति प्रसन्न होते हैं तथा घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है। नंबर दस, वास्तु के अनुसार उत्तर दिशा भगवान कुबेर की दिशा मानी जाती है, इसलिए इस दिशा को वास्तु दोष से मुक्त रखने के लिए घर की उत्तरी दीवार पर कुबेर यंत्र लगाना चाहिए। साथ ही गोमती चक्कर को लाल कपड़े में बांधकर घर में रखा जाए तो यह शुभ फल देता है। नंबर ग्यारह, सोने के कमरे में पानी न रखें। मान्यता है कि ऐसा करने से घर परिवार में कर्ज व उधार की स्थिति बन सकती है, जो कि बहुत कष्टकारी होती है। नंबर बारह, कुछ घरों में पुरुषों को बात बात पर गाली देने की, अपशब्द बोलने की आदत होती है। उससे भी घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बढ़ता है और इससे माता लक्ष्मी नाराज होती है।
दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो और उपयोगी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें और आगे भी ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।